नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपने KISAN AGRO INDUSTRY ये यूट्यूब चैनल पे। आप गोट फार्मिंग करना चाहते हो या गोट फार्मिंग कर रहे हो तो ये ये वीडियो मैंने आपके लिए ही बनाया है। ये बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो, आप एंड तक आ, सुनो, देखो ये वीडियो। आपको पूरा गोट फार्मिंग के बारे में जो इम्पोर्टेंट चीज़ है, मतलब आप उन किस चीज़ के लिए गोट फार्मिंग कर रहे हैं, कौन सी ब्रीड चूज़ कर रहे हैं उसके लिए, वो पूरा डिटेल्स मैं आज आपको बताने वाला हूँ। तो आप लास्ट तक इसको वॉच करो, सुनो। अभी देखिए, आप उन जो गोट फार्मिंग कर रहे हो या करना चाहते हैं तो गोट फार्मिंग किस किस पर्पज़ से किया जा सकता है, मतलब कौन से मार्केट को टारगेट करके अपन गोट फार्मिंग कर सकते हैं। मे मेजर तो मार्केट है अपना, समझो कि Meat market सबसे इम्पोर्टेंट मार्केट है, मतलब ज़्यादा से ज़्यादातर ज़्यादा बिजनेस तो Meat market के लिए किया जाता है। उसके सेकंड है Bakri Ed narckett, मतलब Meat market के नीचे नीचे सेकंड जो मार्केट अपने इंडिया में या उधर पाकिस्तान वगैरह जो कंट्री है उसमें चूज़ किया जाता है, गल्फ कंट्री है, तो Bakri Ed का मार्केट है। और तीसरा मार्केट है अपने को Milk market, मतलब ये तीनों के लिए अपन गोट फार्मिंग कर सकते हैं। और, और एक चीज़ गोट फार्मिंग से अपने को मिलती है गोट डंग, मतलब वो कंपोस्ट बना के अपन खेती के लिए उसको बेच सकते हैं। मतलब ये चारों अपने से अपने को आउटपुट मिलते हैं। लेकिन जो भी इम्पोर्टेंट जो नोट है, मतलब जो पहले तीन पॉइंट है, Meat market से Bakri Ed narckett और Milk market, ये तीनों के लिए मैक्सिमम टाइमिंग, टाइमिंग goat farming किया जाता है। तो Meat market करना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा डिलीवरी, मतलब दो डिलीवरी के बीच में जो बकरी का दो डिलीवरी का टाइमिंग रहता है गोट का, उसके दोनों के बीच का डिस्टेंस कम होना मांगता है। मतलब जल्दी से जल्दी बकरी प्रेग्नेंट होके वो मतलब डिलीवर होना होनी चाहिए, ये ज़्यादा अपने को इम्पोर्टेंट है। और दूसरा है उसका वेट बढ़ना चाहिए, क्योंकि अपने को Meat market के लिए बेचने का है तो वेट के हिसाब से बेचते हैं अपन, तो उसके लिए उसका वेट बढ़ना चाहिए। तो उसी टाइप की नस्ल अपने को Meat market के लिए चूज़ करनी पड़ेगी, क्योंकि अपने को Meat market टारगेट करने का है, अपने को उसको काटने के लिए, मीट के लिए, गोश्त के लिए बेचने का है, इसलिए उसका ये दोनों चीज़ मतलब ध्यान में रखना इम्पोर्टेंट है। और कोई भी अपन फार्म चालू कर रहे हैं आप किधर भी, मतलब ऑल ओवर इंडिया में, इंडिया के बाहर भी, तो एक चीज़ ध्यान रखो कि अपन जो बकरी सिलेक्ट कर रहे हैं, जो गोट सिलेक्ट कर रहे हैं, वो अपने जो नेचर रहता है, अपना इधर का जो हवामान रहता है, उससे मैच कर रही है क्या नहीं कर रही। वैसे तो हर एक गोट इंडिया में कहीं भी मैच कर सकती है, क्योंकि ये बहुत आ, क्या बोलते हैं, अच्छा प्राणी है। तो किधर भी मतलब जम्मू में भी जाएंगे तो भी अपने को गोट मिलेगी जम्मू में, और राजस्थान में भी आएंगे तो मिलेगी, और नीचे चेन्नई केरला में जाएंगे तो भी अपने को गोट मिलेगी। तो आप जो Meat market कर रहे हो तो आपको वेट जल्दी से जल्दी जितना ज़्यादा वेट बढ़ा रही है उसी टाइप की नस्ल लेनी है। तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, आप उसके लिए बीटल चूज़ करो, बोर चूज़ करो और सिरोही भी चूज़ किया तो भी चले। लेकिन आपको Meat market करना है तो लोकल के जो आपका मीट का बिजनेस कर रहे हैं, मतलब काट के जो बेच रहे, तो उनको पूछो कुछ टाइप का नस्ल का गो मतलब बकरा बकरे के बकरी के बच्चे ले रहे हैं कटिंग के लिए। और क्या है, अपना Meat market कर कर रहे हैं तो अपन बीस के जी के ऊपर के या बीस के जी के नीचे के हो गए तो भी अपन बेच सकते हैं उसको। मतलब तीन चार महीने में तो आपका आउटपुट मिल जाता है Meat market में। Meat market की मतलब एक अच्छी बात है कि जब अपने को जल्दी आउटपुट मिलता है Meat market में, तीन चार महीने में तो अपने को रिटर्न मिलता है, मतलब पेमेंट मिल सकता है इसलिए। और बीटल करेगा तो बीटल में वेट गेनिंग बहुत फास्ट है। मेरा हर एक ब्रीड के ऊपर अलग अलग वीडियो है, वो भी आप देखो, मतलब उसका टाइमिंग क्या है, मतलब दो डिलीवरी के मतलब बीच का कितना गैप है, कितने दिन में कितना वेट गेनिंग करता है, इसका रेट क्या है। एक तो समझो अपन सपोज मार्केट में कई कई ब्रीड की बहुत क्रेज़ है, तो अपन क्या करते हैं, मतलब पंद्रह सौ रुपये, दो हज़ार रुपये, तीन हज़ार रुपये के जी से भी लोग बेच रहे हैं मतलब बकरी। लेकिन अभी मीट का रेट इंडिया में ज़्यादा से ज़्यादा पाँच सौ से छः सौ रुपये के जी चल रहा है। तो Meat market के लिए मतलब काटने के लिए, Meat market के लिए कोई भी आदमी अपने अपने से डेढ़ हज़ार रुपये के जी से, हज़ार रुपये के जी से नहीं ले सकता ना यार। पाँच सौ रुपये चल रहा है या चार सौ रुपये मीट का रेट चल रहा है, तो काटने वाला खाटेगा अपने से उसके नीचे की प्राइस में ही लेगा, क्योंकि उसको भी कुछ तो मिलना मांगता है। तो उसका मतलब एक बार ध्यान दो, क्योंकि क्या होता है कभी कभी बोर हमारे इधर तो डेढ़ हज़ार रुपये के जी चल रहा है, अरे लेकिन कटिंग के लिए खाने के लिए वो चार सौ रुपये पाँच सौ रुपये के जी से ही बिकने वाला है ना। तो एक चीज़ ध्यान में रखो। तो क्या करो, वो पूरा बोर का सेटअप लेने की कोई ज़रूरत नहीं यार। अपने पास जो बकरियां है अपने लोकल नस्ल के होने दो, मतलब हमारे इधर उस्मानाबादी है, संगमनेर है, ऐसी जो लोकल नस्ल है जो मार्केट में चल रही है, उसको बोर का मतलब बकरा ला के क्रॉस करो, उससे जो आउटपुट मिलेगा, एक बोर का एक बकरा क्रॉस करने के लिए उसको सीमन्स भी मिलते हैं, मतलब डायरेक्ट इंजेक्शन से भी क्रॉस कर सकते हैं, जैसे गाय को भैंस को क्रॉस करते हैं उसी टाइप से, मतलब उसी टाइप से क्रॉस करो तो उसका जो आउटपुट मिलेगा, उसके जो बच्चे मिलेंगे, उससे भी आपको अच्छा वेट गेनिंग मिलेगा। क्योंकि अपने को वेट गेनिंग चाहिए, अपने को Meat market करने का है। तो उसके लिए अपन बीटल चूज़ करो, बोर चूज़ करो, सिरोही चूज़ करो, उस्मानाबादी चूज़ करो। और आपके भी कोई लोकल की नस्ल है जो आपको अच्छा वेट गेनिंग दे सकती है, या बीटल का वेट गेनिंग अच्छा है, बोर का वेट गेनिंग अच्छा है, सिरोही का वेट गेनिंग अच्छा है, तो अपनी लोकल की नस्ल को उसको क्रॉस करके अपन अच्छे से अच्छे प्रोडक्शन पाओ। और जो ऐसी नस्ल कभी भी मत चूज़ करो वेडिंग मतलब सॉरी Meat market के लिए, कि उसके दो बकरी के दो डिलीवरी के बीच में मतलब ज़्यादा पाँच पाँच छः छः महीने के बाद दूसरी बार प्रेग्नेंट रही और उसके बाद पाँच महीने में डिलीवरी हो गई, ऐसी मत रखो। दोनों डिलीवरी के बीच का अंतर जितना कम हो सकते है उतना कम रहने दो। मतलब क्या है, अभी डिलीवरी हो गई, समझो अभी डिलीवरी हो गई बकरी की, तो वैसे तो मतलब नेचुरली तो एक महीने के अंदर वो हिट पे आती है, तो उसी टाइम क्रॉस होने मांगते हैं। क्योंकि अभी डिलीवरी हो गई और तीन महीने के बाद क्रॉस हो गई तो अपने को मतलब आगे का जो अपने को आउटपुट मिलेगा, मिल रहा है उसको ज़्यादा टाइम लगेगा। इसलिए Meat market के ऊपर जब आप ध्यान दे रहे हो तो ये चीज़ें ध्यान में रखो, Meat market जो अपने को टारगेट करना है। तो अभी दूसरा है Bakri Ed market. जब आप Bakri Ed marckett करना चाहते हैं, Bakri Ed marckett के लिए बकरे बनाना चाहते हैं, तो Bakri Ed marckett का क्या है, Bakri Ed marckett को अपने को मिनिमम दो दांत वाले, मतलब मिनिमम एक साल के ऊपर के ही बकरे आप उन उसके लिए बेच सकते हैं। उसको Bakri Ed marckett को जब आपको टारगेट करने का है तो आपको अच्छे दिखने वाले, अच्छे हाइट वाले, अच्छे कद वाले ऐसे ही बकरे आप उन Bakri Ed marckett को बेच सकते हैं। तो उसके लिए अपने को अभी बच्चा पैदा हो गया तो आपको Bakri Ed को बेचने का है उसको, तो आपको एक से डेढ़ साल उसके लिए रुकना पड़ेगा। जब वो उसको दो दांत लगाएगा या वो मतलब अदन से आगे की पोजीशन लेगा, एक साल से बड़ा हो जाएगा, कद में अच्छा रहेगा, उसके बॉडी के ऊपर कोई खरोच वगैरह नहीं रहेगा, कोई टाका वगैरह नहीं रहेगा, कोई अलग सा कोई निशान नहीं रहेगा, तभी वो अपन Bakri Ed के लिए वो अच्छा खासा bakra ही Bakri Ed के लिए बेच सकते हैं। मतलब समझ में आया, Bakri Ed के लिए जब अपने को करने का है तो उसका होल्डिंग टाइम ज़्यादा है। Bakri Ed को जब अपने को बेचने का है तो अच्छी दिखने वाली नस्ल मार्केट में है, कोटा है, मालवा है, सोजत है, सिरोही है, ये जो ब्रीड है मतलब उसी टाइप्स के बहुत सारे ब्रीड है इंडिया में। वैसे तो रजिस्टर ट्वेंटी एट ब्रीड्स है और बहुत सारे अलग भी ब्रीड्स है। मतलब इसी टाइप अपने को Bakri Ed को जब होल्ड करने का है तो इस टाइप की कैटेगरी के मतलब बकरे होल्ड करो। आप उस्मानाबादी के बकरे Bakri Ed के लिए होल्ड करोगे तो उतना अच्छा रिजल्ट नहीं मिलेगा। संगमनेरी के लिए होल्ड करोगे Bakri Ed के लिए, मतलब संभालोगे पालोगे Bakri Ed के लिए, तो आपको उतना प्रॉफिट नहीं रहेगा। इसके लिए उसी टाइप की जो नस्ल बनी है ना, मतलब उसी टाइप की जो नस्ल है तो उसको चूज़ करो, क्योंकि वो अपने को अच्छा रिजल्ट देगा। क्या रिजल्ट देगा कि अच्छा सा bakra मिलेगा आपको उसकी बकरी से, मतलब कोटा की बकरी लोगे, उसको कोटा से क्रॉस करोगे तो अच्छा बच्चा मिलेगा, उसको आप Bakri Ed के लिए रखोगे कोई दिक्कत नहीं, आपको अच्छा प्रॉफिट मिलेगा, अच्छे रेट से वो मार्केट में बिकेगा, क्योंकि वो दिखता अच्छा है और वो Bakri Ed के लिए चलता भी अच्छा है। वैसे उसी टाइप की नस्ल है, मालवा है, सोजत है, सिरोही है, ये जो नस्ल है उसको Bakri Ed के लिए होल्ड करो, ना कि अपन जो दूसरी वाली नस्ल है अपने पास बीटल, बोर, सॉरी बोर भी नहीं चलता Bakri Ed के लिए, उस्मानाबादी भी नहीं चलता Bakri Ed के लिए, बीटल थोड़ा बहुत चलता है, लेकिन बीटल एक दो चार परसेंट में ही चलता है, वो ज़्यादा तो ज़्यादा यही चलते हैं। इसलिए ध्यान दो Bakri Ed के लिए कौन सा काम करने का है, इसका ही काम Bakri Ed के लिए करो। अलग कोई नस्ल Bakri Ed के लिए लो लेंगे तो आपको बहुत कम प्रॉफिट मिल जाएगा, मतलब आप जितना ज़्यादा अर्निंग करना चाहते हैं उतना ज़्यादा नहीं हो पाएगा। और तीसरा मार्केट है अपना Milk market, मतलब आप मिल्क के लिए, दूध के लिए बकरी के जो लोग बकरियां पाल रहे हैं वो उस्मानाबादी बकरी पालेंगे मिल्क के लिए तो उनको खाली मतलब पर डे का एक लीटर ही या डेढ़ लीटर ज़्यादा से ज़्यादा मिल पाएगा मिल्क। तो क्या करना है अपने को, मिल्क के लिए जब पालना है तो सानियन पालो। सानियन मैक्सिमम पर डे का फोर से फोर टू सिक्स लीटर, मतलब चार से छः लीटर तक दूध देते हैं, तो आपको अच्छा प्रॉफिट मिलेगा मिल्क में उसका। नहीं तो आप दूसरा अलग नस्ल पाओगे पालेंगे तो आपको उसमें से ज़्यादा प्रॉफिट नहीं मिल सकेगा दोस्त। तो क्या करना है, सानियन पालो, बीटल पालो। बीटल का भी अपने इंडिया में बीटल ये देसी नस्ल है, बीटल का भी चार लीटर तक, तीन चार लीटर तक बीटल भी दूध देते हैं, मतलब मिल्क बीटल से अपन गेन कर सकते हैं पर डे। तो क्या करो, मिल्क के मार्केट का टारगेट करना है तो मिल्क के हिसाब से चलो, मतलब जितना ज़्यादा मिल्क दे सके उसी का उसी नस्ल पालो। Meat market के ऊपर टारगेट कर रहे हो तो जितनी जल्दी डिलीवरी मतलब देने वाली बकरियां है, मतलब जितना ज़्यादा प्रोडक्शन देने वाली है, और मतलब बकरी को ज़्यादा प्रोडक्शन बोले तो चार चार पाँच पाँच बच्चे वाली बकरियां नहीं चाहिए अपने को, मैक्सिमम दो बकरियां वाली ही बच्चे, दो बच्चे वाली ही बकरियां चाहिए। और जितना फास्ट वेट गेन कर सकते हैं उतना अपने को अच्छा है, क्योंकि अपने को उसको वेट के हिसाब से बेचने का है। Meat market के लिए अपने को वो गोश्त का मार्केट करने का है, मांस का मार्केट करने का है, मांस के लिए बेचने का है, तो उसी के हिसाब से चलो। Bakri Ed का है तो अपने को Bakri Ed के लिए अच्छा खासा दिखने वाला बच्चा बेचते हैं Bakri Ed के लिए, मतलब अच्छा अट्रैक्टिव हाइटेड, मतलब एक वर्ष से एक साल के ऊपर का होल्डिंग टाइम लगता है उसको, मतलब एक साल के ऊपर उसको पालना पड़ता है, पोसना पड़ता है, उसका प्रॉफिट का टाइमिंग ज़्यादा है। मतलब अपने को प्रॉफिट, आज बकरी ब्याई अपने घर पे और उसको बच्चा हो गया है तो उसको अपने को एक डेढ़ साल रुकना पड़ेगा, तभी वो Bakri Ed के लिए सेल आउट हो पाएगा। और Bakri Ed का मार्केट लिमिटेड है, मतलब जब Bakri Ed आएगी तभी आप सेल कर पाओगे, पूरा साल तो Bakri Ed नहीं होती ना, मतलब उसका एक लिमिटेड पीरियड है, पंद्रह बीस दिन, एक एक महीने के अंदर आप उसको बेच दे सकते हैं, बेच सकते हैं Bakri Ed के लिए, ऐसा है। और बाकी Meat market के लिए तो आप पूरा साल Meat market चालू है। और ये बकरी का जो बिज़नेस है Meat market के लिए बहुत सही है। जब इंडिया को आज़ादी मिली या किधर भी देखो आप Meat market का पिछले रिकॉर्ड देखो पचास साल का, तो मीट का प्राइस कभी भी नीचे नहीं गया। सोने का प्राइस नीचे गया लेकिन मीट का प्राइस प्राइस कभी भी नीचे नहीं गया। मीट का प्राइस का जो ग्राफ है वो ऊपर से ऊपर ही आया है। हमारे इधर इंडिया में तो मीट का प्राइस नीचे गया ही नहीं। मेरे मतलब मेरे स्टडी के हिसाब से मैंने देखा तो मैंने कभी मीट का प्राइस नीचे मतलब देखा ही नहीं। वो जो रिकॉर्ड है पुराने उसमें तो मीट का प्राइस ऊपर ही है। तो मीट Meat market मतलब गोश्त का मार्केट अपने लिए बहुत सही मार्केट है।
उसके खालो खाल है Bakri Ed narckett और तीसरा मार्केट है Milk market. मिल्क का भी मार्केट अच्छा है, सानियन वगैरह पालोगे आप, सिटी के नज़दीक रहो हो, हो आपका फार्म तो सिटी में वो मेरे हिसाब से मैंने मतलब सुना है उसके हिसाब से। मैं तो अभी मीट के लिए और Bakri Eid के लिए मार्केट पे काम कर रहा हूँ। Milk market मार्केट पे जो काम कर रहे हैं तो डेढ़ सौ रुपये के करीब, दो सौ रुपये, ढाई सौ रुपये के करीब भी मतलब जो बड़ी बड़ी सिटी है, बॉम्बे है, दिल्ली है और कोलकाता है, चेन्नई है, उसमें तो बिका जाता है, ऐसा है। और इसके रिगार्डिंग आपको बकरी पालन के बारे में, आप नया बकरी फार्म खोलना चाहते हो तो कोई और भी इंफॉर्मेशन चाहिए होगी और कोई मतलब आपको कोई उसके बारे में नॉलेज नहीं रहेगा, कौन सी ब्रीड सिलेक्ट कर रहे हैं अपने को Meat market में बेचने का है या Bakri Ed narckett में बेचने का है, तो डिस्क्रिप्शन में मेरा नंबर है, उसके ऊपर मुझे कॉल करो। और मैंने ये हर एक ब्रीड के ऊपर अलग-अलग वीडियो बनाए हैं, वो भी देखो, आपको उसके बाद तो आपको पूरा पता चलेगा, मतलब आपको कौन सी नस्ल है, इसका क्या खासियत है, बीटल है तो क्या खासियत है, उस्मानाबादी है तो क्या खासियत है, मालवा है तो क्या खासियत है, वो कैसे देखते हैं, उसको पहचानने की मतलब क्या साइन है, तो ये मालवा ही ऐसे पहचानेंगे। ये सब के बारे में डिटेल्स मैंने मतलब वो वीडियो में डाले हैं, अलग-अलग नस्ल के अलग-अलग वीडियो बनाए हैं, वो भी आप वॉच करो, आप समझ जाएंगे। और भी कोई दिक्कत होगी तो मेरा डिस्क्रिप्शन में नंबर है, उसके ऊपर कॉल करो। और अपना ये बकरी पालन के जो चैनल है इसको सब्सक्राइब करो और शेयर करो सब लोगों के, अपने दोस्तों को। आपको कोई भी इन्फॉर्मेशन समझ में नहीं आई तो आप मुझे कॉल करो बेझिझक। और भी कोई प्रॉब्लम होगा खुराक के बारे में बकरी के और कोई मतलब बीमारी के बारे में, तो भी अपने बहुत सारे वीडियो है इस ग्रुप के ऊपर, मतलब इस चैनल के ऊपर, आप चैनल सब्सक्राइब करो, ये सब वीडियो आपको मिल जाएंगे। तो मैं अभी इधर ही रुकता हूँ। Thank you everybody, keep watching in total video. Thank you, thank you so much sir.